नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं YES BANK LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपको बता दें ये जो रिजल्ट है वो है कंसोलिडेटेड और आंकड़े दिए गए हैं लाख में। तो बात करेंगे रिजल्ट के फॉर्मेट की। सबसे लास्ट में आपको जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट है। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिखाई दे रहा है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट है और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो अब हम बात करेंगे बैंक की इनकम की, यानी कि third number point total income की। दिसंबर 20 क्वार्टर में 6,43,588 लाख के नेट इनकम थी। अगर हम बात करते हैं सितंबर 21 क्वार्टर में तो यहाँ पर हमें 5,46,328 लाख की इनकम दिखाई दे रही है। अगर हम बात करें दिसंबर 21 क्वार्टर में तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम 5,66,433 दिखाई देती है। तो अगर हम बात करते हैं दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में, तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम में कुछ गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ हमें इनकम जो है उसमें वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं एक्सपेंडिचर की। तो सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंडिचर। दिसंबर 20 क्वार्टर में 4,26,321 लाख के एक्सपेंडिचर थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये 4,78,844 लाख के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में 4,93,400 लाख के एक्सपेंडिचर रहे। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें एक्सपेंडिचर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में तो यहाँ भी हमें एक्सपेंडिचर में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। बात करते हैं 10th number point profit for ordinary activities before tax की। दिसंबर 20 क्वार्टर में 8,367 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। सितंबर 21 क्वार्टर में 29,794 लाख के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में 35,537 लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखते हैं तो यहाँ हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं बैंक के नेट प्रॉफिट की। तो 14 नंबर पॉइंट दिया गया है नेट प्रॉफिट। दिसंबर 20 क्वार्टर में 14,768 लाख के नेट प्रॉफिट थे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये 22,265 लाख के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में 26,576 लाख के नेट प्रॉफिट रहे। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें प्रॉफिट में 80% की वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ हमें 19% की वृद्धि प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है।
अब हम बात कर लेते हैं एनपीए परसेंटेज की। तो दिए गए सबसे नीचे देखेंगे आप तो दिखेगा आपको परसेंटेज ऑफ ग्रॉस एनपीए। दिसंबर 20 क्वार्टर में 15.36% एनपीए थे, जो कि सितंबर 21 क्वार्टर में 14.97% के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में ग्रॉस एनपीए रहे 14.65%। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं ईयर ऑन ईयर में, यानी कि दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो ग्रॉस एनपीए घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें एनपीए में कमी होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम नेट एनपीए परसेंटेज को भी देख लेते हैं। तो दिसंबर 20 क्वार्टर में 4.04% के एनपीए थे, जो कि सितंबर 21 में 5.55% के हुए और दिसंबर 21 क्वार्टर में ये 5.29% के हुए। तो यहाँ पर अगर हम नेट एनपीए परसेंटेज को देखें तो ईयर ऑन ईयर में बढ़े हैं, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में घटे हैं। धन्यवाद।